हेलो एंड welcome दोस्तों, मेरा नाम है संदीप कुमार, आप देख रहे हैं Tech SPR. तो गाइस, पिछली वीडियो में हमने अपने एडमिन पैनल का पूरा सेटअप कर लिया था, अपने android स्टूडियो का भी पूरा सेटअप कर लिया था और अपने ऐप को रन कर लिया था। तो गाइस, इस वीडियो में हम करने वाले हैं अपने android app का कस्टमाइजेशन और अपने एडमिन पैनल को अपने android app से कनेक्ट करेंगे और उसमें डेटा डाल करके अपने ऐप को रन करके देखेंगे कि हमारे ऐप का लुक अब कैसा आ रहा है। तो सारा काम इस वीडियो में करने वाले हैं। इस वीडियो में अपने android app को कम्प्लीटली बना लेंगे हम। तो गाइज़, मैंने अपने android स्टूडियो में अपने प्रोजेक्ट को ओपन कर लिया है, आप लोग भी अपने प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए। तो गाइज़, शुरुआत में आप लोगों को आपका जो प्रोजेक्ट है वो कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। ये सारी फाइल्स आप लोगों को क्लोज्ड मिलेंगी, कोई भी फाइल्स यहाँ पर कोई भी फोल्डर एक्सप्लोर्ड नहीं होगा। तो यहाँ पर इस तरीके का कुछ आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो सबसे पहले जो काम हमको इसमें करना है, सबसे पहले तो काम करना है हमें अपनी स्प्लैश स्क्रीन, क्योंकि हम शुरुआत से चलते हैं कि हमारी स्प्लैश स्क्रीन जब हमारा ऐप ओपन होता है तो एक स्प्लैश स्क्रीन आती है तीन से चार सेकंड के लिए, उसको हमें अपने हिसाब से चेंज करना है। तो आपको इसमें रेस फोल्डर पे आ जाना है, इसको क्लिक करना है। उसके बाद में ड्रॉएबल में आप जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही करिए। अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हैं या फिर फॉरवर्ड कर देते हैं तो आपको हो सकता है कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो इसलिए आप वीडियो को ध्यान से देखिए और आप जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही करिए। तो आप लोगों को रेस फोल्डर के अंदर आ जाना है। उसके बाद में आपको आना है लेआउट में। तो लेआउट में आने के बाद में आपको जाना है स्प्लैश स्क्रीन वाली जो हमारी एक्टिविटी है उस पर। तो ये activity underscore splash dot X M L, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो पेज ओपन होके आ जाएगा जो शुरुआत में हमें दिखता है अपने ऐप में। तो आप देख सकते हैं कि ये वही स्क्रीन है जो शुरुआत में हमें दिखती है अपने ऐप को जब हम रन करते हैं। जब आपने प्रीवियस वीडियो देखी थी उसमें आपने देखा होगा कि हमने अपने ऐप को रन किया था तो शुरुआत में ऐसी स्क्रीन आई थी। तो गाइज़, ये लोगो जो है हमें चेंज करना है अपने हिसाब से, तो हमें अपना लोगो यहाँ पे लगाना है। ये Tech SPR का लोगो है, तो आप अपने हिसाब से अपना लोगो क्रिएट कर लीजिए या फिर कहीं से बाई कर लीजिए। तो आप यहाँ पे अपने लोगो को इंपोर्ट करेंगे। तो आपको इसको स्क्रॉल करके ऊपर जाना है। ऊपर जाने के बाद में आपको दिखाई देगा ड्रॉएबल, तो ड्रॉएबल का फोल्डर दिखाई देगा, उस पर जाकर क्लिक करिए। उसके बाद में राइट क्लिक आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप राइट क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको न्यू पे जाना है और न्यू पे जाने के बाद इधर आ जाना है इमेज एसेट पे, इस पे जाके क्लिक कर देना है। कुछ इस तरीके का आपके सामने एक पॉपअप ओपन होके आएगा और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी फाइल का पाथ सेलेक्ट करना है, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको अपनी फ़ाइल जहाँ पर भी रखी हुई है उस फाइल को चूज़ कर लीजिए। मैंने डेस्कटॉप पर रखी है अपनी फ़ाइल लोगो थ्री नाम से, तो मैं यहाँ पर अपनी फ़ाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये मेरी फ़ाइल है। इसके बाद में मुझे ओके पे क्लिक कर देना है सिंपल। जैसे ओके पे क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पर मेरा जो लोगो है वो दिख जाएगा और इस लोगो को हम एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ से इसको एडजस्ट कर लीजिए, छोटा या बड़ा।
तो आई थिंक ये साइज़ ठीक है और मैं इतना साइज़ इसका रखता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है green background. Green green background आप हटा सकते हैं और इसको हटाने के लिए आपको आ जाना है यहाँ पर बैकग्राउंड लेयर पर। उसके बाद में ये कलर आपको दिखाई देगा और यहाँ पर आपको वाइट कलर चूज कर लेना है। तो ये वाइट कलर है, वाइट कलर का कोड होता है सिक्स टाइम्स एफ और इसको यहाँ पे चूज कर देना है। जैसे चूज कर देंगे आपका बैकग्राउंड यहाँ पे चेंज हो जाएगा। उसके बाद में आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं, सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ रेड रेड दिख रहा होगा, इस पे आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। ये बोल रहा है कि आप इस फाइल को ओवरराइड करना चाहते हैं, तो यस हम इस फाइल को ओवरराइड करना चाहते हैं ताकि जो प्रीवियस फाइल है वो डिलीट हो जाए और ये वाला जो ये वाली फाइल है हमारी उसमें अपीयर हो जाए। तो हम फिनिश पे क्लिक कर देंगे। तो आपने देखा कि यहाँ पर जो लोगो एम प्लेयर का था, जो Tech SPR की तरफ से दिया गया था, वो लोगो यहाँ पे रिप्लेस हो चुका है हमारे न्यू लोगो से। तो ये हमारा लोगो यहाँ पे चेंज हो गया है। तो जब भी अब हमारे ऐप यहाँ पर ओपन होगा तब ये वाली स्प्लैश स्क्रीन हमको दिखाई देगी। तो गाइज़ ये तो हमारा काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, अपने लोगों को हमने यहाँ पर चेंज कर दिया है। उसके बाद में हमें काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम है वो करना है। आपको यहाँ पर आ जाना है जावा पे। जावा के बाद में आपको कॉम पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर Tech SPR दिख रहा होगा उस पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एम प्लेयर पे क्लिक कर देना है और आपके सामने ये बहुत सारी फाइल ओपन होके आ जाएंगी। तो गाइज़ यहाँ पर अब हमें अपने पैकेज नेम को चेंज करना है, क्योंकि अगर हम अपने ऐप को प्ले स्टोर पे अपलोड करना चाहते हैं तो हमें पैकेज नेम चेंज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप पैकेज नेम चेंज नहीं करेंगे तो आपका android app प्ले स्टोर पर पब्लिश नहीं हो पाएगा। तो गाइज़ आप लोगों को एम प्लेयर पे क्लिक करना है, उसके बाद में आपको राइट क्लिक करना है और आपको आ जाना है रिफैक्टर और उसके बाद में आपको रीनेम पे आ जाना है। जैसे आप रीनेम पे आ जाएंगे उसके बाद में आपसे बोलेगा रीनेम पैकेज, तो रीनेम पैकेज ही आपको करना है, उस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पे टाइप कर देना है जो भी आप पैकेज नेम रखना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने मूवी स्टोर टाइप कर दिया। उसके बाद में आपको यहाँ पर रिफैक्टर पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप रिफैक्टर पे क्लिक करेंगे ये अपनी प्रोसेसिंग यहाँ पर करने लगेगा और यहाँ पर उसके बाद में आपको बोलेगा डू रिफैक्टर, तो आपको डू रिफैक्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डू रिफैक्टर पे क्लिक करेंगे आपसे आ, कुछ एक्स्ट्रा में अगर कोई पॉपअप आता है तो आप एक बार उसको ध्यान से पढ़ लीजिए। ये यहाँ पर बोल रहा है मुझे री रन टू सर्च, मतलब सर्च करेगा कि इसके कहीं यूजेस वगैरह कुछ आ, हैं क्या। तो अगर यूजेस हैं कहीं पर तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मुझे तो इसे रिफैक्टर करना ही है। तो मुझे फिर डू रिफैक्टर पे क्लिक कर देना है।
तो जैसे डू रिफैक्टर पे क्लिक करूँगा, ये एम प्लेयर की जगह पे मूवी स्टोर को यहाँ पर रिप्लेस कर देगा। तो ये एम प्लेयर की जगह पे मूवी स्टोर को प्लेस कर देगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा पैकेज नेम चेंज हो चुका है। यहाँ पर एम प्लेयर था, उस जगह पर हमारा मूवी स्टोर आ चुका है, यानी हमारे पैकेज नेम का भी काम होता है कंप्लीट। तो अब हम लोगों को इसमें एक काम और करना है, वो काम है आपको आ जाना है यहाँ पर android पे। उसके बाद में आपको प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ फोल्डर्स एक्सप्लोर होके आएंगे। तो आप लोगों को आ जाना है ऐप के अंदर। अगर आप लोगों का ऐप, ऐप फोल्डर एक्सप्लोर्ड नहीं है तो उसको एक्सप्लोर कर लीजिए। तो यहाँ पर आप लोगों को इसके अंदर आपको दिखाई देगी एक file Google dash service dot JSON, मतलब इस फाइल को हमें करना है यहाँ पर रिप्लेस। इसको डिलीट करेंगे और अपनी फाइल को यहाँ पर ऐड करेंगे, जो कि हमें फायरबेस से मिलेगी और हमारे ऑथेंटिकेशन सिस्टम के लिए और हमारे ऐप को ऑनलाइन रखने के लिए इसका यूज होता है। तो आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है अपने, जो भी ब्राउज़र आप यूज करते हैं उस ब्राउज़र पे आप आ जाइए। उसके बाद में आपको यहाँ पर फायरबेस सर्च करना है। तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। तो आप लोगों को सिंपल यहाँ पर क्लिक कर देना है गो टू कंसोल, और यहाँ पर आप लोगों को कुछ मेरे पहले से क्रिएटेड प्रोजेक्ट यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अगर आप लोगों ने न्यू अकाउंट क्रिएट किया है तो आप लोगों को ऐसा कुछ दिखाई नहीं देगा, आप लोगों को सिंपल ऐड प्रोजेक्ट का बटन दिखाई देगा। तो यहाँ पर ऐड प्रोजेक्ट का बटन है, उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपसे यहाँ पर बोलेगा कि अपने प्रोजेक्ट का नेम यहाँ पर टाइप करिए। तो मैं यहाँ पर मूवी स्टोर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद में आप लोगों को सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको नेक्स्ट पेज आएगा, उस पर फिर से आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद में आप लोगों से यहाँ पे बोलेगा कि अपने अकाउंट को यहाँ पे चूज़ करिए। तो मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट अकाउंट रखता हूँ। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप लोग डिफ़ॉल्ट अकाउंट को यहाँ पे रखें, क्योंकि अगर आप दूसरे अकाउंट को किसी को चूज़ कर लेते तो आपके हो सकता है दूसरे प्रोजेक्ट में भी चेंजेस हो जाएं। तो मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पे सिंपल क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, आपको सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप लोगों को यहाँ पर android पे क्लिक कर देना है। जैसे आप android पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आएगा और यहाँ पर आप लोगों को अपने ऐप की कुछ डिटेल्स देनी है। आपको यहाँ पर अपना पैकेज नेम टाइप करना है। पैकेज नेम आप लोगों को कहाँ पर मिलेगा, तो आप लोगों को आ जाना है अपने android स्टूडियो में, और जो पैकेज नेम हमने चेंज किया था वही यहाँ पे हमें टाइप करना है। तो मैं एक बार यहाँ पर android में चलता हूँ और पैकेज नेम है आपका com dot tech S P R dot movie store. तो आप लोग ने जो चेंज किया, जो भी नेम रखा है उस हिसाब से रखिए। तो मैं इसको यहाँ पर एक बार टाइप कर देता हूँ।
और एक बार आप अपनी स्पेलिंग को क्रॉस चेक कर लीजिए, क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक होने से आपका पैकेज नेम चेंज हो सकता है। उसके बाद में आपको सिंपल रजिस्टर्ड ऐप पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप रजिस्टर्ड ऐप पे क्लिक कर देंगे उसके बाद में आपको ये नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा और आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगी एक फाइल डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है, तो आपको यहाँ पे सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। तो ये मेरी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। तो अब मुझे आ जाना है अपने android स्टूडियो के अंदर और मुझे फिर से जाना है प्रोजेक्ट में और फिर से मुझे उस फाइल पे आ जाना है। तो ये वो फाइल है, इसको हमें कर देना है डिलीट। तो सिंपल आप इसको एक बार सेलेक्ट करके डिलीट के बटन पे क्लिक करेंगे तब भी डिलीट हो जाएगी और आप राइट क्लिक करके भी इसको डिलीट कर सकते हैं। तो मैंने राइट क्लिक किया, उसके बाद में आपको यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक कर दीजिए और ये फाइल यहाँ पे डिलीट हो जाएगी। तो ये फाइल यहाँ पे डिलीट हो चुकी है। उसके बाद में आप लोगों को जहाँ भी आपकी फाइल है, जहाँ भी आपने अपनी फाइल को डाउनलोड किया है, उस फाइल को जा कर के कॉपी करना है और आपको ऐप पे क्लिक करना है। उसके बाद में राइट क्लिक करना है ऐप के ऊपर और आप लोगों को यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा एक पेस्ट का, तो आपको पेस्ट पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना जो भी नेम आपका अगर कुछ मेरी तरह जैसे थ्री वगैरह कुछ आ गया तो उसको हटा देना है। सिंपल आपको नेम यही रखना है Google dash service dot JSON. उसके बाद में आपको रिफैक्टर पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारी फायरबेस की फ़ाइल जो है वो ऐड हो चुकी है। अब उसके बाद में आपको यहाँ पर android में आ जाना है और उसके बाद में आप लोगों को इसे स्क्रॉल करना है और आपको आ जाना है नीचे ग्रेडल स्क्रिप्ट में। उसके बाद में आपको सेकंड ऑप्शन पे आ जाना है, ये है यहाँ पर एप्लीकेशन ऐप, आप इसको एक बार देख लीजिए, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमें चेंज करना पड़ेगा एप्लीकेशन आईडी। तो वो एप्लीकेशन आईडी हमें कहाँ से मिलेगी, आपको यहाँ पर आ जाना है, जो अपने जेसन की फ़ाइल अभी डाउनलोड करके यहाँ पर ऐड की थी उस पर आ जाना है। वहाँ पर आपको पैकेज नेम दिखाई देगा, आपको पूरा पैकेज नेम यहाँ पर कर लेना है, इसको कॉपी। तो ये पूरा पैकेज नेम हमने कॉपी कर लिया। उसके बाद में आपको इसमें आ जाना है बिल्ड डॉट ग्रेडल में और यहाँ पर ऐप आईडी आपको दिख रही होगी, उसको पूरा इससे रिप्लेस कर दीजिए। तो मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ, इसको मैंने पूरा रिप्लेस कर दिया। उसके बाद में आपको सिंक नाउ पे क्लिक कर देना है। तो अब हमको अपने android app का नेम चेंज करना है, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आप लोगों को इसे स्क्रॉल करना है और आपको आ जाना है यहाँ पर रेस फोल्डर के अंदर। जैसे आप रेस पे क्लिक करेंगे ये एक्सप्लोर हो जाएगा। उसके बाद में आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर वैल्यूज़ के अंदर और वैल्यूज़ के अंदर आपको एक मिलेगा स्ट्रिंग्स डॉट एक्स एम एल, आपको इस पर क्लिक कर देना है सिंपल। तो जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को दिख जाएगा ऐप नेम, जिसको आप लोगों को चेंज करना है। तो आप अपने हिसाब से चेंज कर दीजिए जो भी आप नेम रखना चाहते हैं। मैं मूवी स्टोर नाम से ऐप बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर मूवी स्टोर रखूँगा और मैंने यहाँ पर अपने ऐप का नेम लिख दिया है। अभी इसमें कुछ और भी चेंजेस करने हैं तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए, स्किप ना करिए, तो आप बड़े ही आसानी से कर पाएंगे। आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर डाउनलोड फोल्डर, यहाँ पर भी आप लोगों को अपने ऐप का नेम रखना है, क्योंकि हम एम प्लेयर ऐप के फोल्डर में नहीं करेंगे, हम अपने ही ऐप नेम के फोल्डर रखेंगे। तो आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है, इसको यहाँ पर रिप्लेस कर देना है। उसके बाद में आप लोगों को अपनी वेबसाइट यहाँ पर यूआरएल यहाँ पे दे दीजिए, पैनल का यूआरएल। और अभी आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि जब हम अपने एडमिन पैनल से इसको कनेक्ट करेंगे तब इसको चेंज कर देंगे। उसके बाद में आपको इसे स्क्रॉल कर देना है। जैसे आप इसे स्क्रॉल करेंगे आप लोगों को नीचे एक सेक्शन दिखाई देगा वेलकम मैसेज का, ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा वेलकम टू एम प्लेयर। तो हम एम प्लेयर में वेलकम नहीं करेंगे, हम अपने ऐप के नेम से वेलकम करेंगे। तो आप लोगों को इसे भी चेंज कर देना है। ये मैंने चेंज कर दिया। उसके बाद में आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, जहाँ भी एम प्लेयर आपको दिखाई दे उसको यहाँ से रिप्लेस कर दीजिए अपने ऐप के नेम से। तो आई थिंक कि मैंने सारे एम प्लेयर को यहाँ से रिप्लेस कर दिया है अपने ऐप के नेम से। और अब हमारा ऐप रन करने के लिए रेडी है, तो एक बार हम इसको रन करके देख लेते हैं। गाइज आप लोग कोई भी चेंजेस करें अपने ऐप को रन करके देखते रहें टाइम टू टाइम। मैं एक दो बार ही रन करके दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी और ग्रेडल बिल्ड होने के बाद में रन होने में टाइम लगता है, तो इसलिए मैं आप लोगों को हर चेंजेस के बाद में रन करके नहीं दिखा रहा हूँ। आप लोग हर चेंजेस के बाद में रन करके देख सकते हैं। तो आप लोगों को आ जाना है सिंपल यहाँ पे बटन पे, उस पर जा करके आपको रन पे क्लिक कर देना, तो ये रन होने लगेगा आपके android डिवाइस के अंदर। तो अगर आपने फिजिकली कोई डिवाइस इससे अटैच की हुई है तो उसमें दिख जाएगा, या फिर आप android स्टूडियो का इम्यूलेटर भी यूज कर सकते हैं। और आपके android डिवाइस पे आप लोगों को एक पॉपअप दिखाई देगा, आप लोगों को इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है सिंपल, और ये ऐप आपकी डिवाइस के अंदर इंस्टॉल होके लॉन्च हो जाएगा, यानी रन होने लगेगा। और ये ऐप लॉन्च हो चुका है हमारी android डिवाइस के अंदर। और अभी यहाँ पर हमारी स्प्लैश स्क्रीन ही आप लोगों को देखने को मिल रही है। दो तीन सेकंड के लिए या चार सेकंड के लिए ये स्प्लैश स्क्रीन रहेगी। इसका टाइमर होता है, वो सेट करना होता है। तो तीन से चार सेकंड हमने सेट किया हुआ है। आप लोग देख सकते हैं कि वेलकम टू मूवी स्टोर, यानी जो हमने चेंजेस किए हैं वो इसमें अप्लाई हुए हैं। तो आप लोग इसको नेक्स्ट पे क्लिक करिए, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, या आप चाहें तो यहाँ से स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने फिर से इसको डन पे क्लिक किया और अभी यहाँ पर हमारी होम स्क्रीन यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर हमारी होम स्क्रीन आ चुकी है। तो आप देखें कि यहाँ पर जो हमारे डेमो मूवीज़ जो पहले से थी वही यहाँ पर दिख रही है। वो इसलिए दिख रही है क्योंकि अभी तक हमने अपने एडमिन पैनल को इससे कॉन्फ़िगर नहीं किया है। अभी भी इससे एम प्लेयर वाला ही एडमिन पैनल अटैच है। तो अभी सारा कंट्रोल एम प्लेयर के एडमिन पैनल से ही होने वाला है इस पर। और अब हम चेंज करेंगे अपने एडमिन पैनल को, इससे कनेक्ट करेंगे और जो एम प्लेयर का डिफ़ॉल्ट एडमिन पैनल इसमें ऐड है उसको हटा देंगे।
तो गाइज इसमें सारे चेंजेस हमारे हुए हैं। हम एक बार अपने ऐप का आइकन भी देख लेते हैं कि हमारे ऐप का आइकन कैसा दिख रहा है, आ रहा है या नहीं आ रहा। तो आप देख सकते हैं ये ऐप आपको दिख जाएगा। ये ऐप है मूवी स्टोर नाम से, नेम भी चेंज हो चुका है और हमारे ऐप का आइकन है वो भी चेंज हो चुका है। तो सारे चेंजेस हमारे अप्लाई इसमें हुए हैं। तो गाइज अब हम सबसे इम्पोर्टेंट काम करने वाले हैं, अपने एडमिन पैनल को अपने android app से कनेक्ट करने वाले हैं और उसमें डेटा इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद में अपने android app को रन करके देखेंगे कि हमारा जो एडमिन पैनल है वो कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं। तो गाइज आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर जावा के अंदर। जावा के अंदर आपको पूरा एक्सप्लोर करना है और आपको एक फोल्डर दिखाई देगा कॉन्फिग। कॉन्फिग पे क्लिक करने के बाद में आपको ग्लोबल फाइल दिखाई देगी, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो ग्लोबल डॉट जावा आपके सामने ओपन होके आ जाएगी। तो यहाँ पर हमें अपने एडमिन पैनल के जो एपीआई होती है वो यहाँ पर हमें प्रोवाइड करवानी है। तो आप लोग आ जाइए अपने एडमिन पैनल पे, जहाँ भी आपने ओपन किया हुआ है। तो आपने एडमिन पैनल को जहाँ भी ओपन किया उसका यूआरएल आपको कॉपी कर लेना है। बट कितना कॉपी करना है, एडमिन से पहले तक। तो आपको एडमिन से पहले तक का यूआरएल कॉपी कर लेना है। तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको फिर से आ जाना है अपने android स्टूडियो में और आप लोगों को इसे रिप्लेस कर देना है यहाँ तक एपीआई से पहले तक। तो इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और आप देखें कि यहाँ पर मैंने अपने एडमिन पैनल का यूआरएल चेंज कर दिया है। तो यहाँ पर हमारे एडमिन पैनल जो है कनेक्ट हो चुका है अब हमारे android app से। अब हम सिंपली इसको यहाँ पे रन पे क्लिक करेंगे और अभी हम रन करके देखेंगे कि अभी हमारे ऐप के अंदर क्या कंटेंट शो हो रहा है। अगर कोई कंटेंट नहीं आ रहा है तो हमारा एडमिन पैनल कनेक्ट हो चुका है हमारे android app से, क्योंकि हमारे जो एडमिन पैनल के अंदर भी कोई कंटेंट नहीं है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सब जीरो जीरो है, कोई भी कंटेंट अभी हमने ऐड नहीं किया है। और यहाँ पर हमारा ऐप रन हो चुका है और अभी स्प्लैश स्क्रीन के बाद हमारा होम पेज आएगा। तो हम देखें कि इसमें कोई डेटा है या नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कोई भी डेटा शो नहीं हो रहा है और ये बिल्कुल ब्लैंक है, क्योंकि इसके अंदर अभी तक हमने कोई डेटा ऐड ही नहीं किया है अपने एडमिन पैनल से। तो यहाँ पर बिल्कुल ब्लैंक आ रहा है। इसका मतलब कि हमारा जो एडमिन पैनल है हमारे android app से कनेक्ट हो चुका है। तो गाइज़ इसका एक बार हम डेटा को इंपोर्ट करके और देख लेते हैं। तो आपको आ जाना है यहाँ पर अपने एडमिन पैनल में और एडमिन पैनल में आने के बाद में आपको यहाँ पर मूवी पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है न्यू मूवी ऐड करने का और मूवी इंपोर्ट करने का। तो आप जो भी चाहें कर सकते हैं। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप लोगों को मैनुअली इसमें डेटा फिल करना होगा और आप इंपोर्ट पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ डेटा पहले से इंपोर्ट मिल जाता है।
तो यहाँ पर आप अपनी मूवी का नेम दे दीजिए जो भी आप रखना चाहते हैं। लाइक मैं बाहुबली यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर बाहुबली टाइप करूँगा और यहाँ पर रखूँगा भाई टाइटल, और इसको यहाँ पे सर्च पे क्लिक करके ये मुझे बाहुबली यहाँ पे दिख जाएगी। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक ऐड कर लेता हूँ और आप लोग देखें कि यहाँ पर मुझे बाहुबली का पोस्टर दिख चुका है और डिटेल्स आ चुकी हैं। उसके बाद में आपको इंपोर्ट पे फिर से क्लिक कर देना है और इसको फिर से इंपोर्ट पे क्लिक कर दीजिए। तो जो जो डिटेल्स आपको इसमें इंपोर्ट करनी है उस पर आप इंपोर्ट पे क्लिक करते जाइए, आपको ऑप्शन नीचे दिखते जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं मूवी कीवर्ड्स इंपोर्ट किए हैं, मूवी यहाँ पर कास्ट इंपोर्ट कर रहा है, जो भी जिसमें इन लोगों ने वर्क किया है उन लोगों के फ़ोटोज़, इमेजेस वगैरह सारा सब कुछ यहाँ पे ये इंपोर्ट कर लेगा। तो यहाँ पर काफ़ी सिंपल है मूवीज़ को ऐड करना। आप इंपोर्ट मूवी ट्रेलर पे भी क्लिक कर सकते हैं, तो आप यहाँ से ट्रेलर को भी क्लिक यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद में आप लोगों को और इसमें ऐड करके दिखाते हैं कुछ कंटेंट को। तो हमने यहाँ पर अपनी मूवी को सक्सेसफुली ऐड कर लिया है, इंपोर्ट कर लिया है इसके डेटा को, और अभी हमने इसमें ऐड नहीं किया है लिंक, जो कि हमें यहाँ से हमारी वीडियो प्ले कैसे होगी वो लिंक भी अभी हम आप लोगों को बताएंगे कैसे आप, आप, आप इसमें अपना लिंक लगा सकते हैं जहाँ भी मूवी आपने स्टोर की हुई है, चाहे अपने प्राइवेट server पे या फिर यूट्यूब से। तो वो लिंक अभी आप लोगों को लगा के दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले हम अपने ऐप को रन करके देख लेते हैं कि हमने जो मूवी यहाँ पर ऐड की है वो हमारे android app में दिख रही है या फिर नहीं। तो गाइज़ आप लोगों को android app को रन करने के लिए android स्टूडियो से रन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब सिंपल आप लोगों को अपने ऐप को ओपन करना है और उसको रिफ्रेश कर देना है। तो मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं रिफ्रेश करूँगा तो आप लोगों को यहाँ पर कंटेंट देखने लगेगा, और जब इसको रिफ्रेश नहीं किया था तो यहाँ पर कोई भी कंटेंट नहीं था। तो गाइज़ इसका मतलब हमारा एडमिन पैनल कनेक्ट हो गया है और हम जो भी अपने एडमिन पैनल पे काम करेंगे वो सारा हमें अपने android app में दिखाई देगा। तो गाइज़ हमें एक यहाँ पर अपनी स्लाइड भी ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा लुक अच्छा हो जाएगा हमारे android app का। तो आपको यहाँ पर आ जाना है न्यू स्लाइड पे, और न्यू स्लाइड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे कुछ आप लोगों को डेटा मांगेगा यहाँ पर, जैसे टाइटल। तो मैं यहाँ पर टाइटल दे देता हूँ अशोका, और उसके बाद में जेनरे यहाँ पर आप दे सकते हैं, देना चाहें तो। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर स्किप कर देता हूँ और ये वाली इमेज मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये इमेज, इमेज आ चुकी है। उसके बाद मैं सिंपल सेव पे क्लिक कर दूंगा और ये एक बैनर हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है, मतलब एक स्लाइड हमने यहाँ पर ऐड कर ली है। एक स्लाइड और ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक और स्लाइड ऐड कर ली है, यानी टोटल दो स्लाइड यहाँ पर ऐड कर लिए हैं। तो हम एक बार अपने ऐप को रिफ्रेश करके देख लेते हैं।
तो आप देखें कि ये यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो चुकी है और हमें यहाँ पर अपने बैनर जो है हमने यहाँ पर स्लाइड ऐड किए हैं वो दिख रही हैं टॉप में। तो हम इसको एक बार यहाँ से एक एक करके स्क्रॉल करके भी देख लेते हैं कि हाँ स्क्रॉल भी इसका काम कर रहा है। तो गाइस यहाँ पर हमने कंटेंट ऐड कर लिया है और इसमें बहुत सारे जो कैटेगरीज हैं वो कैसे आप लोगों को ऐड करनी है, कैसे मैनेज करना है। तो अब हम प्योरली एडमिन पैनल पे काम करने वाले हैं। तो एडमिन पैनल को एक बार देख लेते हैं कि क्या-क्या आप लोग इसमें कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर डैशबोर्ड हमारा आ जाता है और डैशबोर्ड पे आप लोगों के लिए सारी डिटेल्स मिल जाती हैं कि कितनी आपकी मूवी ऐड हैं और कितनी आपने इसमें टीवी शो ऐड किए हैं, टीवी चैनल ऐड किए हैं, कैटेगरी क्या है, जनरे क्या है, लैंग्वेज, कंट्री, सारे सब कुछ इसमें बहुत सारी डिटेल मिल जाती है। आप लोग एक बार देख लीजिए। और इसमें आपके इंस्टॉल भी मिल जाते हैं, कितनी डिवाइस में ये इंस्टॉल्ड है आपका ऐप। अभी केवल वन डिवाइस में है, मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, वही यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप लोगों को यहाँ पर स्लाइड ऐड कर लेना है, जो अभी हमने ऐड करके देख लिए हैं, मूवी ऐड करके देख लिए हैं। टीवी शो आप लोग एक बार और देख लीजिए कि टीवी शो कैसे ऐड करते हैं और कैसे इसमें आप लोगों को एपिसोड वाइज ऐड करनी है वो भी देख लेते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर इंपोर्ट शो पे मैं क्लिक करूँगा, मैं यहाँ पर मैनुअली नहीं करने वाला हूँ, आप चाहें तो मैनुअली कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर आने के बाद में मैं कोई एक ऐसा शो यहाँ पर टाइप करता हूँ। Mx player पर एक शो आया है हेलो नाम से, वो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ और उसको यहाँ पर सर्च पे क्लिक करता हूँ। तो अभी देखते हैं कि ये उसका डेटा फैच करके लेके आता है या फिर नहीं। और ये आप देखेंगे कि हेलो का जो डेटा है वो फैच करके आ चुका है। यही वेब सीरीज़ है जो अभी Mx player पर रिलीज हुई है। तो इसको यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं, इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे और इसकी सारी डिटेल्स को ये इंपोर्ट कर लेगा। उसके बाद में आपको फिर से इंपोर्ट पे क्लिक कर देना है। जो जो डेटा आपको इंपोर्ट करना है सारा डेटा यहाँ पे इंपोर्ट कर लीजिए आप एक बार में। और यहाँ पर आप आ जाता है कि इंपोर्ट एपिसोड वाइज, तो यहाँ पर आप सीजन वन के सारे एपिसोड को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो मैंने इंपोर्ट पे क्लिक किया और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सीजन वन के सारे एपिसोड यहाँ पर इंपोर्ट हो चुके हैं। और उसके बाद में आपको सीजन टू के इंपोर्ट करने हैं, तो आप लोग इस पर फिर से इंपोर्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर सीजन टू के भी एपिसोड सारे यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएंगे। उसके बाद में आपको सीजन थ्री पे क्लिक कर देना है, तो सीजन थ्री के भी सारे यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर इंपोर्ट सीजन वन के शायद नहीं हो पाए हैं, यहाँ पर जीरो दिखा रहा है, यहाँ पर इसके एट दिखा रहा है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसको मैनुअली भी आप कर सकते हैं। अभी हम फिलहाल इंपोर्ट कर लेते हैं, कोई अगर डेटा मिस हो जाता है तो उसको मैनुअली ऐड कर लेंगे। और यहाँ पर ये सारे इंपोर्ट हो चुके हैं, कास्ट भी हमने यहाँ पर इंपोर्ट कर ली है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर टीवी शो को इंपोर्ट कर सकते हैं या फिर ऐड कर सकते हैं। मैनुअली ऐड करने के लिए आप लोगों को इसकी कुछ डिटेल्स होती हैं, वो आप इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। हम एक और टीवी शो को यहाँ पर इंपोर्ट करके देख लेते हैं।
और यहाँ पर हमने दो टीवी शो ऐड कर लिए हैं, एक रामायण किया है और एक हेलो किया है। अब हम देख लेते हैं इसमें कि हम लोग किस तरीके से लिंक दे सकते हैं, क्योंकि हम लोगों को लिंक देना बहुत ज़रूरी है। जब भी कोई हमारे ऐप को इंस्टॉल करेगा तो वो प्ले करेगा और उसका जो भी कंटेंट वो प्ले करना चाहता है वो प्ले होना चाहिए। तो उसको किस तरीके से हम प्ले करा सकते हैं वही इसमें हम देखने वाले हैं, कैसे इसमें हम लोग अपने जो भी लिंक है अपने चाहे तो server से देने हों या फिर यूट्यूब से देने हों, वो कैसे दे सकते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है सीजन्स पे। तो आप लोगों को यहाँ पर सीजन क्रिएट करना है। न्यू सीजन पे क्लिक करके आप सीजन क्रिएट कर सकते हैं, या फिर अगर आपने इंपोर्ट किए हैं तो आपके कुछ सीजन्स इंपोर्ट हुए होंगे। जैसे यहाँ पर आप लोगों को एक स्पेशल और एक सीजन वन दिखाई दे रहा है, तो आप लोगों को सीजन वन सेलेक्ट कर लेना है या फिर जो भी सेलेक्ट करना है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने सीजन वन को सेलेक्ट किया है और ये आपको यहाँ पर सीजन वन के जितने भी एपिसोड हैं वो एपिसोड आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएंगे और उन एपिसोड को हम लोग करेंगे यहाँ पर एडिट। तो आप लोग देखेंगे सारे एपिसोड यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो सारे एपिसोड आ चुके हैं। अब एक एक करके इनको इसमें लिंक हम लोगों को डालना है। तो ये इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन एपिसोड है। तो इस पर मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ पेंसिल के निशान पे। इसकी सारी डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएंगी, सभी डिटेल्स हैं यहाँ पर, कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे इसको फ्री या पेड जो भी रखना चाहते हैं या फिर अनलॉक विद रिवार्ड एड्स रखना चाहते हैं, जैसे कोई भी इस पर क्लिक करे आपका रिवार्ड ऐड एक आना चाहिए, वीडियो ऐड, उसके बाद में आप लोग इसको दिखा सकें। तो जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल इनको फ्री किया हुआ है और आपको यहाँ पर आ जाना है सोर्स पे। तो अब हमें यहाँ पर सोर्स लिंक देना है। तो यहाँ पर हमें यहाँ पर सोर्स देना है। आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है न्यू सोर्स पे। जैसे आप न्यू सोर्स पे क्लिक करेंगे हमें यहाँ पर अपना जो भी सोर्स है वो यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर सिंपल हमको टाइटल देना है, एक तो, तो रामायण टाइटल दे देते हैं। और उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर इसकी क्वालिटी कितनी सेट रखनी है, जब भी कोई चलाए प्ले करे तो कितनी क्वालिटी उसको दिखनी चाहिए, इसका साइज़ क्या होगा वो रख दीजिए। इसको आप डाउनलोड प्ले जो भी करवाना चाहते हैं वो करवा सकते हैं। मैं डाउनलोड एंड प्ले दोनों ही इनेबल कर देता हूँ। उसके बाद में आप लोगों को सोर्स टाइप रखना है कि फ्री है या फिर प्रीमियम है, पेड है, जो भी है। उसके बाद में आप लोगों को सोर्स का यहाँ पर टाइप देना है कि वो कौन सा सोर्स है, कहाँ से आप जो यूआरएल ले रहे हैं कहाँ से ले रहे हैं। तो यूट्यूब से ले रहे हैं या फिर आपके प्राइवेट server पर है, एम पी फोर फाइल है उसको यहाँ पर दे रहे हैं, जो भी आप रखना चाहें। मैं फ़िलहाल यूट्यूब से लेने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर यूट्यूब रख देता हूँ और यहाँ पर मुझे सोर्स लिंक देना है।
और मैंने यूट्यूब से लिंक को कॉपी कर लिया है और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ उसको, और ये मैंने पेस्ट किया। उसके बाद में आप लोग इसको चाहें तो इनेबल कर सकते हैं, एक्सटर्नल ब्राउज़र में आप चलवाना चाहें तो, और मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि आप लोग अपने ही प्लेयर में चलवाएं तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। आप लोगों को सेव पे क्लिक कर देना है सिंपल। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करेंगे ये आपका फर्स्ट एपिसोड रेडी हो जाएगा प्ले करने के लिए। तो अभी हम प्ले करके भी देखेंगे। तो हम अपने ऐप को ओपन कर लेते हैं। तो अब हम अपने ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं, एक बार उसको रन करके देखते हैं। इसको एक बार रिफ्रेश कर देते हैं और जो भी डेटा हमने इसमें ऐड किया है एक्स्ट्रा वो सारा डेटा यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमको जो भी मूवीज़ ऐड की थी वो और वेब सीरीज़ ऐड की थी वो सारी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। तो हमने यहाँ पर अपने जो कुछ वेब शो और कुछ मूवी को ऐड कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि एक प्लेबल मूवी ऐड करते हैं, मतलब कि मूवी को ऐड करेंगे, पूरा प्रोसेस देखेंगे उसका कि उसमें किस तरीके से लिंक देना है, क्या करना है, वो सारा सब कुछ इसमें देखेंगे। तो मैं एक बार इस पर इंपोर्ट कर लेता हूँ एक मूवी को और, जिसमें पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा आप लोगों को कैसे उसमें लिंक देना है, सोर्स लिंक कहाँ से मिलेगा और कैसे उसको इसमें ऐड करना है, कैसे वो प्ले होगी। तो मैं यहाँ पर एक और मूवी को ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हमने एक और मूवी को ऐड कर लिया है। अब हमें इसमें अपना सोर्स लिंक देना है, जहाँ पर भी हमने इस वीडियो को अपनी को रखा है, मूवी को रखा हुआ है, वो कैसे प्ले होगी वहाँ से हमको एक लिंक लेना है, जहाँ भी आपने इसको रखा हुआ है, या अपने प्राइवेट server पे या फिर अपने यूट्यूब से लिंक लेना है, जो भी करना है वो आपको यहाँ पर ऐड करना है सोर्स में। तो आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर सोर्सेज पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सोर्सेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कोई भी सोर्स अभी अवेलेबल नहीं है क्योंकि हमने कोई भी ऐड नहीं किया है। आपको यहाँ पर न्यू सोर्स पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको नेम दे देना है। तो मैं बॉर नेम दे देता हूँ, सोर्स टाइटल जो भी आप रखना चाहें कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्वालिटी देनी है आपकी वीडियो की, यहाँ पर उसकी साइज़ देना है कितना साइज़ होगा, यहाँ पर उसके सोर्स काइंड रखना है, प्ले रख, डाउनलोड, डाउनलोड ओनली, प्ले, जो भी आप रखना चाहें रख सकते हैं। यहाँ पर फ्री मैंने रखा है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सोर्स टाइप देना है। मैं यूट्यूब से ले रहा हूँ, अगर आप कोई दूसरे जगह से अपने प्राइवेट server से उठा के ला रहे हैं, एम पी फोर फाइल है, एम के बी फाइल है, जो भी है आप यहाँ पे दे दीजिए। मैं फ़िलहाल यूट्यूब रख रहा हूँ क्योंकि मैं यूट्यूब से लिंक लेके आने वाला हूँ। और मैंने यूट्यूब से लिंक को कॉपी कर लिया है, मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद मैं सिंपल सेव पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर हमारा यू आर एल ऐड हो चुका है। और अब हम इस मूवी को प्ले कर सकते हैं जो बॉर मूवी है। तो मैं एक बार अपने ऐप को ओपन कर लेता हूँ और मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो मुझे यहाँ पर मेरी जो बॉर मूवी है मैंने ऐड की है वो यहाँ पर मुझे दिखाई दे जाएगी और मैं इसको प्ले करता हूँ। तो प्ले के बटन पे क्लिक करूँगा और ये यहाँ पर प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी।
और आप देख रहे हैं कि ये सक्सेसफुली यहाँ पर प्ले हो चुकी है और इसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, इसकी क्वालिटी को यहाँ पर सेट कर सकते हैं
वो कबीर तक पहुँच सके।
ज़्यादा कोई नहीं पहचानता।
और भी इसमें जो जो फीचर हैं आप इनको यूज कर सकते हैं।
उसका अगला कदम क्या होगा?
तो गाइज़ हमारा android app लगभग तैयार हो चुका है।
I understand.
अभी इसमें एक काम बचा हुआ है, सिर्फ हमें अर्निंग के लिए अपने एडमॉब के एड्स या फिर फेसबुक के एड्स इसमें इम्प्लीमेंट करने हैं।
खालिद। टीम कौन लीड कर रहा है? आपको क्या लगता है?
अभी वो काम बचा हुआ है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, आ, आपको एडमिन पैनल के थ्रू ही करना है।
Then remember what I taught you, Khalid. मौका मिले तो गोली।
आपको सिर्फ एडमॉब पे या फिर फेसबुक पे जाकर के अपनी आईडी क्रिएट करनी है और उसमें अपनी आईडीज़ क्रिएट करनी है ऐड की, जो आईडीज़ होती हैं एडमॉब पर, banner ad, interstitial ad, reward ad, जो भी सारे अपनी ऐड की आईडीज़ को क्रिएट कर लीजिए, उनको एक जगह पे रख लीजिए और उनको यहाँ पर कॉपी पेस्ट सिंपल करना है आप लोगों को। तो आप लोगों को इसे स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करके आपको आ जाना है यहाँ पर सेटिंग्स पे। आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा और जहाँ पर कुछ डिटेल्स हैं जिनको आप लोगों को यहाँ पर रिप्लेस करना है। जैसे यहाँ पर ऐप नेम आप रिप्लेस कर सकते हैं, तो यहाँ पर अपने ऐप का नेम रख दीजिए और ये मैंने ऐप का नेम यहाँ पे रख दिया है। उसके बाद में आप इसको यहाँ से कॉपी करिए और जहाँ जहाँ पर आपको एम प्लेयर दिखाई दे उसको यहाँ पर सिंपली कॉपी पेस्ट कर दीजिए और वो यहाँ से रिप्लेस हो जाएगा। तो ये यहाँ पर हो चुका है और यहाँ पर आपको रख देना है, लॉगिन रिक्वायर्ड रखना है या फिर नहीं रखना है, तो आप अपने हिसाब से रखिए, लॉगिन ऑप्शनल रखिए, ज़्यादा बेटर रहता है। और आपको यहाँ पर फायरबेस की की देनी है फॉर नोटिफिकेशंस के लिए, तो वो फायरबेस की की कैसे क्रिएट करने हैं वो किसी और वीडियो में बताएंगे, आ, अभी इसकी खास ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पर अपना चेंज कर देना है अपनी जो इमेज है उसको। तो यहाँ पर हमने इसकी डिटेल्स को जो भी थी सारी चेंज कर दी हैं। उसके बाद में आप लोगों को कुछ और भी यहाँ पे चेंजमेंट अगर आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर एक आपको अलग से टैब दिख रही होगी वेब सेटिंग, ये मोबाइल सेटिंग है, वेब सेटिंग, यानी कि आप लोगों को वेबसाइट में भी कुछ अगर काम करवाना हो तो आप लोगों के लिए वो वीडियो जल्दी ही आएगी, जिसमें आपको android app और आप लोगों को वेबसाइट ये दोनों मिलेंगे। तो अभी वेबसाइट पे हमें कुछ भी काम नहीं करना क्योंकि अभी हमने वेबसाइट बनाई नहीं है, तो वेबसाइट पे काम कैसा करना, अभी सिर्फ हमें मोबाइल ऐप पर ही काम करना है। और अगली वीडियो में जैसे ही हम वेबसाइट भी बताएंगे कि वेबसाइट और मोबाइल को कैसे आप सिंपल इसी एक एडमिन पैनल से कंट्रोल कर सकते हैं और अपनी एक मूवी वेबसाइट और movie app दोनों को क्रिएट कर सकते हैं काफ़ी सिंपली। अभी हम इसमें एड्स सेटिंग पे क्लिक कर देना है। एड्स सेटिंग पे क्लिक करिए, वो मोबाइल के लिए होगा, वेब एड्स वाली वेबसाइट के लिए होगा। तो अभी वेबसाइट पे हमें कोई काम नहीं करना, सिंपल एड्स सेटिंग पे क्लिक कर दीजिए।
तो यहाँ पर आपको अपने रिवार्डेड ऐड की जो एड मूव की आईडी है वो देनी है और यहाँ पर बैनर ऐड की आईडी देनी है, इंटरटिशियल ऐड की देनी है, नेटिव ऐड की देनी है। ये सारी आईडीज़ को आप यहाँ पे प्रोवाइड करा दीजिए, रिप्लेस कर दीजिए सिंपल, आपके ऐड शो होने हो, शुरू हो जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर पेमेंट सेटिंग है, अगर आप सब्सक्रिप्शन किसी को देना चाहते हैं तो इसमें पेमेंट सेटिंग है बहुत सारी, उनको भी आप इनेबल कर सकते हैं। तो गाइस एक बार एक्सप्लोर करके आ, सारे फीचर्स को देख लीजिए, आप लोगों को तब समझ में आएगा। जितना ज़्यादा आप काम इस पे करेंगे आप लोगों को उतना ज़्यादा ये फ्रेंडली होता जाएगा। तो गाइज़ हम लोगों ने अपने android app को कंप्लीट कर लिया है, बिल्कुल MX player जैसा लुक है हमारे ऐप का, और आप इसमें काफ़ी ज़्यादा आसानी से इसको कंट्रोल कर सकते हैं एडमिन पैनल से, जैसा कि मैंने आप लोगों को अभी करके दिखाया था। तो गाइज़ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बताना, अगर कोई भी आप लोगों के लिए प्रॉब्लम हो तो उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और गाइज़ अगर आप लोग हमसे पर्सनली बात करना चाहते हैं तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में सोशल media के सारे लिंक्स मिल जाएंगे, जिसमें मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन कर लें, क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा डील्स हमारी आती रहती है, कूपन्स वगैरह निकालते रहते हैं, जिसका आप लाभ उठा सकते हैं। तो आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिए एक बार, और आप लोग हमारे सोशल media इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर से फॉलो कर लें, क्योंकि वहाँ भी हम आ, कुछ अच्छे अच्छे अपडेट्स आप लोगों के लिए देते रहते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।